नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना श्रवण CLC Sikar से। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं मेरे Topper से आपकी मुलाकात करने जा रहा हूं। NEET 2024-25 के बच्चों के लिए बहुत यूजफुल रहेगी, बहुत फ्रूटफुल रहेगी। मेरे पास मेरा लाडला बेटा देवराज यादव बैठा है, जो 9th class से हमारे साथ है। 9th 10th आपने केवी स्कूल से किया, इलेवन ट्वेल्थ आपने CLC से किया। आपकी पूरी कुंडली बताता हूं। मुकेश जी आपके फादर का नाम है, जो अपना प्राइवेट काम करते हैं। आपकी मदर संतोष जी हैं। आप खेजोली गांव है चोमू के पास। आप 9th में आगे थे, 10th में आप सेलेक्ट है एनटीएससी एसटीएससी, ट्वेल्थ में आप सेलेक्ट है एसटीएससी, एनटीएससी बंद हो गया था। आपने JEE मेन भी दिया, वहां भी आपकी रैंक 3000 पे है। उसके बाद आपने NEET का एग्जाम दिया, आपका स्कोर आ रहा 700 नंबर। एक बार क्लिपिंग करके हम आपका स्वागत करेंगे। और 700 नंबर एक बड़ा आंकड़ा अपने आप में है, तो वो भी तब है जब आप एक दो सिली मिस्टेक करके आए हैं। तो मैं चाहूंगा कि, और देवराज का ट्वेल्थ का स्कोर 94% है, 12वीं के साथ है। देवराज का टेस्ट का एवरेज था 691 और एग्जाम में नंबर आ रहे हैं आपके 700। तो दोस्तों 691 के स्कोर से भी ज्यादा स्कोर आपका NEET में आ रहा है। इसका मतलब है कि पेपर जो क्वालिटी है, और पेपर क्वालिटी का मतलब है कि Sikar, CLC में जो शिक्षक पढ़ा रहे हैं उनको पता है कि एग्जाम में क्या आ रहा है, वो पेपर में जो दे रहे हैं उनको पता है कि एग्जाम में क्या आता है। तो मैं सीधा चलता हूं देवराज के पास। देवराज अपनी पूरी जर्नी को बताएं, और आने वाले आपके तो कुछ सीनियर भी होंगे जो वापस कर रहे होंगे, आपके क्लासमेट्स हैं। तो बेटा जी देवराज जी, आप अपनी जर्नी पूरी बताएं।
जय CLC, मेरा नाम देवराज यादव है और मैं जयपुर के अंदर खेजरोली गांव से रहने वाला हूं। मैंने कुछ नहीं सोचा, मेरे सबसे पहले आते ही मैंने पापा ने यूट्यूब देखा था और पापा डायरेक्ट मेरे को CLC ले आए। इसके अंदर वैसे हमने कोई कोचिंग और दूसरी देखी नहीं, पता ही नहीं है मेरे को, मैं डायरेक्ट CLC आ गया। जैसे ही पापा
मतलब तू कहीं नहीं गया, CLC यार 700 नंबर लेके तेरा काम पूरा हो गया, तेरा काम ठीक है यार। तो देखो हर गार्जियन, सोमिल की मम्मी ने क्या कहा, हम Sikar लोकल के अभी किसी कोचिंग में नहीं गए। उसके बाद भूपेंद्र के पापा कहते हैं हम किसी कोचिंग में नहीं गए, देवराज कहता हम किसी कोचिंग। तो ये एक रिजल्ट सामने आ गया, टॉप वही बच्चे करते हैं जिसका पूरा परिवार और बच्चा खुद ट्रस्ट करता है CLC के साथ। हाँ बेटा,
तो सबसे पहले हमारे अंदर जैसे ही हम क्लास के अंदर जाते थे तो हमारे को सबसे पहले फर्स्ट डे ही अपना शेड्यूल दे दिया जाता था। पूरे नाइन्थ से, जैसे नाइन्थ है तो नाइन्थ का पूरे, पूरे ईयर का पहले ही शेड्यूल दे दिया जाएगा। तो उसके अंदर सारे जैसे हमारे चैप्टर हैं तो चैप्टर के अंदर पूरी डेट के साथ आपको पूरा सिस्टमेटिक वे में पूरे ईयर का बता दिया।
वो 9th में मिला, वैसे 10th में, वैसे 11th में, वैसे 12th में।
वही टेंथ में, इलेवेंथ में और ट्वेल्थ में,
यदि मैं यहाँ केवीएम की बात करूं पहले, तो केवीएम में भी सिस्टम अपना वही है जो CLC में, इसीलिए अपना केवीएम Best स्कूल है।
CLC में। Best.
केवीएम राजस्थान के टॉप स्कूल में एक स्कूल है। यदि आप स्कूलिंग की अच्छी भी तलाश है तो आप केवीएम जुड़ सकते हैं। मैं केवीएम की बात पहले कर लेता हूं। केवीएम 6 7 8 9 10 11 12 का हमारा स्कूल है। हिंदी मीडियम भी, इंग्लिश मीडियम भी, या साइंस, आर्ट्स और एग्रीकल्चर दोनों मीडियम में चलती हैं। और जैसा देवराज स्वीकार रहा है कि जो CLC का स्टैंडर्ड है, शेड्यूल का, पेपर का, सॉल्यूशन का, मेडल्स का, रैंक का, वो सारा आपको वहां मिला। प्लीज अपनी बात आगे रखें।
हाँ, तो हमारा जो शेड्यूल होता था उसके अंदर सभी पूरे ईयर का लिखा हुआ रहता था कि आपको इतनी डेट को ये होगा, इतनी डेट को आपका माइनर, और पूरे ईयर हमारे अब जैसे मान लो कि टीचर है और वो कोई ट्रेजडी है, उनकी दो दिन की छुट्टी पर है वो, तो ऐसा नहीं है कि हमारी वो दो दिन की क्लास ऐसे जल्दी छुट्टी कर दी आपको ऐसे क्लास के अंदर नहीं आया, उसके अंदर हमारा पूरा एडजस्ट होता था। जैसे अब टीचर हैं तो हाँ हाँ, तो हमारे पूरे ईयर ऐसे एक दिन भी नहीं होता था जैसे हमारी आज जल्दी छुट्टी हो गई, ऐसे पूरे हम पूरे ईयर नाइन से ट्वेल्थ तक सारा चलता रहा।
हाँ, छुट्टी पे काम हो सकता है, टीचर का भी काम हो ही सकता है, सही बात है।
जैसे ही हम नाइन्थ कंप्लीट किए, फिर टेंथ, टेंथ के अंदर मैंने जैसे बॉस ने बताया N T S C, S T S C ये दिए, क्योंकि हमारा वैसे जो था रीजनिंग, हमारे को प्री फाउंडेशन के अंदर कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं, physics, chemistry, bio, reasoning, S S T, English, Hindi, Sanskrit.
तेरे को एक बात कहूँ, एनटीसी वापस स्टार्ट हो गया इस बार, आज आ गया नोटिफिकेशन। ये सुनने सुनने वाले, लास्ट ईयर एनटीसी नहीं हुआ था, बट आज ही नीलेश जी बता रहे, अभी समर बता रहा था, एनटीसी वापस स्टार्ट हो गया इस साल से।
तो जो हम मैं 9th के अंदर प्री फाउंडेशन से आ गया था, जो 9th के अंदर आते हैं इस बार तो और जल्दी हो रहा है कि बच्चे सिक्स्थ में भी आ सकते हैं। जैसे हम मैं 9th में आ गया था प्री फाउंडेशन के अंदर, 9th से करना मतलब ब्रह्मास्त्र टाइप है अब से। मतलब हम हम मेरे तीन छोटे भाई बहन हैं, वो अभी 9th प्री फाउंडेशन के अंदर आ गए, तो मेरे को बताया वो ट्वेल्थ के साथ अच्छी रैंक के साथ सिलेक्ट होंगे तीनों। जैसे ही फिर हमारा टेंथ, टेंथ के जैसे ही किया, फिर इलेवेंथ के अंदर पूरा ईयर मैंने जैसे आपको बताया।
आपका टेंथ का एग्जाम पोस्टपोन्ड हुआ था ना, कोरोना आ गया था उस समय, फिर इलेवंथ आपका पूरा ऑनलाइन चला।
हाँ, और हाँ सर, ऑन हाँ, जैसे ये इलेवेंथ ऑनलाइन रहा तो इलेवेंथ के जैसे ही हम ऑफलाइन आए तो हमारे को टीचर्स से मोटिवेशन भी मिलता था कि टीचर्स बताते थे, ऐसे नहीं है कि टीचर सिर्फ पढ़ाए और चले गए वापस, लेकिन टीचर हमारे को अलग से टाइम देते थे कि आपको अगर कोई डाउट है, चाहे कैसी प्रॉब्लम हो, ऐसे नहीं स्टडी से रिलेटेड, आप जैसे आप कोई टेंशन में जो इलेवेंथ में आते हैं बच्चे, हाँ हाँ यस हाँ, अब हम इलेवेंथ से आए तो ये दो साल का टाइम बड़ा टाइम है अपने आप में।
जो काम घर में माँ करती है, पिता दादा करते हैं भी, आपकी कोई बात आप वहाँ शेयर कर सकते हो।
तो टीचर अगर स्टूडेंट सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई करता रहेगा तो वो इतना कवर नहीं करेगा, वो द- दो चार महीने में बस ऐसे जो क्या पढ़ाई। फिर अब टीचर जैसे हमारी असेंबली है, मेन जो है, जैसे बच्चा किसी डिमोटिवेट ये फील नहीं होता, तो असेंबली सबसे Best चीज़ है। अब असेंबली के अंदर बॉस खुद हैं, जैसे ही अब बॉस असेंबली के बाद पंद्रह बीस मिनट रुकते हैं तो कोई बच्चे को डाउट हो तो बच्चा बता सकता है सारी।
ये मैं दिखा रहा हूँ वीडियो आपको, ये वीडियो देखें आप, असेंबली के बाद इस प्रकार से बच्चे मुझसे आके बात कर सकते हैं। ये देवराज का वीडियो देखो, ये इसको बहुत लाड प्यार किया जा रहा है। ये दो तीन बच्चों वीडियो आपको दिखाए जा रहे हैं। मैं असेंबली खुद बैठता हूँ, उसके बाद वहाँ पंद्रह मिनट इसी बात के लिए होते हैं कि कोई डाउट किसी बच्चे को तो सीधा आके बात कर सकता है। तो आप देवराज का देख सकते हैं, ये दो तीन बच्चों का देख सकते हैं। ये हमारी एक बेटी, इसका खुशी नाम है, दूदू में आपके फादर का स्कूल है, ये भी सिलेक्ट बच्ची है। ये देखें आप, भूपेंद्र और प्रमोद का वीडियो आप देख सकते हैं, तनिषा और राधिका वीडियो आप देख सकते हैं। तो एक नहीं, ये हमारा कल्चर है, ये हमारा लाइफ का एक स्टाइल है, हर बच्चे पे काम करना। इसलिए कहते हैं ना, हर घर CLC, हर दिल CLC. हाँ प्लीज देवराज।
तो मैं ये बता रहा था कि ये दो साल बड़ा इंटरवल तो आप इसको ऐसे इंजॉयमेंट की तरह पूरा किया जाता है पढ़ाई के साथ साथ पूरे माइनर के अंदर पूरा सॉल्यूशन हमारा। जैसे मान लो अब टेस्ट लगा तो जैसे ही टेस्ट लगा उसके अगले दिन हमारे को आंसर की मिलती थी और हाँ पेपर सॉल्यूशन होता था। उसके अंदर हम पूरे डाउट टीचर पूरा एक एक क्वेश्चन सोल्व कराता था बोर्ड पर। जैसे ही हमारे डाउट क्लियर हुए, जो क्वेश्चन गलत हुई हम उनको डायरेक्ट कॉपी में लिख लिया करते थे। हम जैसे सोमिल ने बताया कि आ, हम आठ का ग्रुप था और सबके हमारे सिक्स सिक्सटी प्लस है।
हाँ यश धनखड़ है, धाकड़ है, यश धाकड़ है, तू है, सोमिल है, सौरभ है, पंकज है, एक लोकेश है, ये तो उंगली नाम है मेरे सब बच्चों के।
यस हाँ। लोकेश हाँ सर हाँ। सबसे मेन था हमारा कि जैसे ही टीचर ने पढ़ाया उनको हम पूरा क्लास के अंदर ही लिख लिए सब और ये याद भी कर लिया। और उसके अब मॉड्यूल का बताता हूँ मैं आपको। जैसे हमारे स्टडी मटेरियल है, अब स्टडी मटेरियल के अंदर ऐसे नहीं है कि ऐसे हर कुछ ही कर रखा है आपको। जैसे एन मान लो पढ़ी आपने और उसके अंदर कोई डाउट आया तो अपन मॉड्यूल से हेल्प ले सकते हैं उसकी। अब जो हमारे क्वेश्चन है तो पहली स्टेज, सेकंड स्टेज, थर्ड और लास्ट में पी वाई क्यू।
आपको बताऊं मैं, मैं सोमिल को बता रहा था मैं, इस बार एक प्लस पॉइंट हो गया है। इस बार अपने फिजिक्स और केमिस्ट्री के मॉड्यूल का कंप्लीट सॉल्यूशन प्रिंट करके बच्चे को देना प्रारंभ कर दिया है और जुलाई आते आते पूरा सॉल्यूशन दे देंगे। तो शायद फिर बच्चे को ये डाउट काउंटर पे आने का समय भी उसको वेस्ट नहीं करना पड़ेगा।
हाँ सर, अपडेट।
इसी को बोलते हैं CLC हर दिन अपडेट होती है।
तो जैसे मैं बता रहा था कि हमारा जो टेस्ट था उसका पूरा सॉल्यूशन होने के बाद हमारे को पूरी क्लियर कर दिया जाता था। अब जैसे टेस्ट की बात हो गई, अपने शेड्यूल की बात हो गई, फिर अब मैं बात करता हूँ कि जो बच्चा अगर डीमोटिवेट फील हो तो असेंबली है, और जिसको अगर मान लो रूम पे है स्टूडेंट तो उसकी रूम पे वो डिस्टर्ब हो रहा है तो इस कैंप आ सकता है। कैंप क्या जैसे मान लो सुबह की शिफ्ट है,
जब आप रूम की बात तो कर रहा ना, तो एक ये वीडियो देखो आप, ये भूपेंद्र के रूम पे जाके वीडियो शूट किया हुआ हमारा एक, ये वीडियो आप देखें, तनिषा के रूम पे जाके वीडियो शूट किया हुआ है। ये देवराज को देखे मेरे घर में पढ़ रहा है, मेरे घर में रहा था चालीस दिन, तो ये, ये घर तक जाके इन बच्चों का कंप्लीट वीडियो शूट किया जाता है। इसलिए पता है सफल होने यार, ये अपने आप में प्रेरणा बनने, तो प्रेरणा बनने के लिए उनसे पहले बात तो करनी पड़ेगी ना, उनको बनाना पड़ता है प्रेरणा बना, बनने लायक। प्लीज
जैसे हम अब स्टूडेंट डिस्टर्ब हो तो अपने रूम पे तो वो कैंप आ सकता है। अगर मान लो सुबह की शिफ्ट है तो शाम को उसके कैंप ऐसे दो से पाँच तक, फिर नाइट कैंप। अब जैसे शाम की शिफ्ट है तो सुबह का कैंप। आपको ऐसे डिमोटिवेट फील किधर ही नहीं होगा, आपको पूरी स्टडी मटेरियल के साथ आपको प्रॉपर गाइडेंस दी जाएगी। अब इंटेलिजेंस का मुद्दा तो है, इसके साथ प्रॉपर गाइडेंस एंड सिंसियरिटी, ये आजकल सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आने लगे।
सर, आपके तो बहुत लागू हो रही है, आपने दो क्वेश्चन गलत किए सिली मिस्टेक वाले हैं, और सिली मिस्टेक हम तो नहीं कहूंगा मैं, दो गोले तुम जानबूझ, मतलब जानबूझ क्या तुम गलती किए, वो दो सही होते सात दस पे होता, मतलब आपके नहीं होते तो आज तू और भूपेंद्र दोनों सात दस पे होते, और आज नो डाउट मुझे ज़्यादा प्राउड होता थोड़ा सा।
<laughs> इसीलिए हाँ हाँ मूर्खता। <laughs> Yes sir.
तो मैं ये दो हज़ार मेरे चॉइस वालों से अपील करना चाहूँ, ये गलतियां हम उनको करने देंगे भी नहीं।
मतलब मैं आपसे जो बात कर रहा हूँ, मुझे नहीं पता इस वीडियो को देखने में क्या प्रेरणा मिल रही है, और मेरी मुट्ठियां बंद हो रही हैं कि मैं देवराज और भूपेंद्र की गलतियां आना ये 5 मई 2024 रिपीट नहीं होंगी। कैंप और सब अपना सिस्टम बहुत तरीके से रहता है।
हाँ।
और कोई एक लाइन, एक लाइन कोई बच्चों के लिए प्रेरणा के लिए?
हाँ, तो अब मान लो जिस स्टूडेंट्स का इस बार सिलेक्शन नहीं हो पाया, उनको ऐसे घबराने की कोई बात नहीं है। आप, मैंने तो बिना सोचे मैं डायरेक्ट CLC आ जाता था। अब जैसे आप भी अब क्या करो, अब जैसे आपका नहीं हुआ इस बार, तो आप अपने कुछ ही नहीं सोचना, अपना सामान उठाओ और CLC आ जाओ इसके
तो आया क्या बात है, मेरी भाषा में अपने गुदरे पैक करो और CLC आ जाओ।
और CLC आ जाओ। बस मैं इतना ही बोलना चाहूँगा। Thank you.
मैं एक बार फिर से कहता हूं, तो जो भी स्टूडेंट NEET 2023 में किसी भी कारणवश से सफल नहीं है, या सफल तो मैं सफल तो नहीं बोलता, कट ऑफ को पार नहीं कर पाए, वो तुरंत अपने गुदरे पैक करें, बिस्तर पैक करें, CLC आए, class, test, hostel, B building या गर्ल्स का अपना बालाजी हॉस्टल आए, जुड़े और 5 मई 2024 को हम खुशियां अपने घर पे लेके आए। थैंक यू देवराज। अब मैं आपकी मदर, अ, संतोष जी से चाहूंगा आप साथ रहे बच्चे के, आप बताओ आपको कैसा लगा, आप Sikar रहे, बच्चे की केयर आपने की, आप बताएं।
जय CLC. मैं सबसे ज़्यादा तो वो उसको ही धन्यवाद देना चाहती हूँ, क्योंकि कोचिंग तो सब जगह है, पर ऐसा डायरेक्टर अपन को कहीं भी नहीं मिलेगा, क्योंकि सुबह है छः बजे से लेकर रात को बारह बजे तक बॉस काम करते हैं। मैं रोज़ असेंबली में आती थी और कोई ना कोई एक नई बात मैं सुन के जाती थी, मेरे को बहुत अच्छा लगता था। और जैसे ही बॉस से मिलती मैं बहुत खुश होती, बच्चे को भी बहुत ही मोटिवेशन, घर की तरह मेरे से ज़्यादा मेरे को बच्चे पे बॉस का विश्वास है। और मैं यही कहना चाहती हूँ कि बॉस एक कोचिंग के साथ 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 शिक्षा, संस्कार जहाँ इस CLC में है वो कहीं भी नहीं है। यही कहना चाहती हूँ कि आप बिना कुछ सोचे समझे बॉस कहे उस बात को ही सुन लो, भाई बॉस ये बात अपन को कह रहे हैं, उस रास्ते पे चले जाओ, अपने आप सफलता मिलती जाएगी। मैं तो यही हाँ।
थैंक यू पुत्र, बड़ी खुशी होती है दोस्तों, यदि आप किसी बच्चे के साथ मन से काम करते हो तो बच्चे का मान सम्मान तो आपको मिलता ही है, उनके पेरेंट्स का भी एक अपनत्व है, उनका रेस्पेक्ट, ऐसी लाडली बेटियां हम मिल जाती हैं तो ज़िंदगी में कहते हैं ना सब कुछ देती है CLC. व्यवसाय के रूप कभी लिया ही नहीं इसको हमने, एक मंदिर है, एक व्यवस्था है जिसके थ्रू हम लोग काम करते हैं और ऐसे हजारों हमारी बहन बेटी की दुआएं हैं हमारे साथ, इसलिए हर वक्त हर कदम आगे बढ़ती है CLC. आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और कोई एक लाइन, आप एक लाइन बेटा क्या कहना चाहेंगे माँ के रूप में, एक जो मदर बच्चों की देख रही उनको क्या कहना चाहेंगे आप?
मैं तो मैं यही कहना चाहती हूँ कि एक देवराज 700 नंबर लेके इतना ऊंचा इस कुर्सी पे बैठने को खुशी मिल रही है, वो सभी को मिले। और मैं ये दिल से ये ही दुआ मांगती हूँ, भगवान बोस के परिवार को, बोस को, CLC को जिंदाबाद रखे।
अरे क्या बात है, थैंक यू देवराज। आप माइक, एक लास्ट लाइन देवराज, एक लास्ट लाइन कोई भी।
पंच लाइन एक, एक अच्छा पंच।
मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि अगर आप बॉस पे विश्वास कर लेंगे ना तो आपको कुछ अपना दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। जैसा बॉस बोले ख़त्म, वही मैं तो वही पत्थर की लकीर मानता था, जैसा बॉस ने बोल दिया वही, बस सब कुछ मेरे लिए वही है।
थैंक यू देवराज। दोस्तों तभी बारहवीं के साथ आप 700 नंबर पे हैं, वो भी दो सिली मिस्टेक के साथ। हैं? थैंक यू देवराज, नमस्कार।